हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निशा। आज मैं आप सबके साथ गेहूँ के आटे से बने फुले फुले नान की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बन करके तैयार होंगे और इन्हें हमने ना गेहूँ के आटे से बनाया है, बिल्कुल भी मैदे का यूज़ नहीं किया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन है, आप इस तरीके से नान ट्राई कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, नान बनाना शुरू करते हैं। नान बनाने के लिए हम सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल ले लेंगे। मिक्सिंग बाउल में हम गेहूं का आटा ले लेते हैं, क्योंकि आज जो मैं नान बना रही हूँ वो सिर्फ गेहूं के आटे से बना रही हूँ, बिल्कुल भी मैदे का यूज़ नहीं करेंगे। तो आटा कम ज़्यादा आप ले सकते हो। वन टेबल स्पून मैंने ले लिया है शुगर पाउडर, हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे और बस एक चुटकी हम बेकिंग सोडा डाल देते हैं। चार से पाँच चम्मच हम दही डालेंगे। तो जो हम नॉर्मली खाना खाने के लिए चम्मच यूज़ करते हैं उसी चम्मच का मैंने यूज़ किया है सारे ही इंग्रेडिएंट्स को डालने के लिए। टू टेबल स्पून हम इसमें ऑयल डालेंगे और सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो मैंने जो इंग्रेडिएंट्स लिए हैं वो मैंने तीन कप आटे के हिसाब से लिए हैं। तो जो भी आप इंग्रेडिएंट्स लें वो आटे के हिसाब से लीजिएगा। मतलब कहने का इतना सा है कि अगर आप आटा कम ले रहे हो तो इंग्रेडिएंट्स भी कम कर लीजिएगा, उसी के हिसाब से लीजिएगा। और अब हम अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और एक सुपर सॉफ्ट डो हम तैयार कर लेते हैं, जैसे कि हम रोटी वगैरह के लिए तैयार करते हैं। अब इसे हम ढक करके लगभग 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट में रखेंगे। तो डो को रेस्ट करते हुए 20 मिनट हो चुके हैं। तो चलिए नान बनाना शुरू करते हैं। नान बनाने से पहले कुछ तैयारियां और कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो, कप में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है और ब्लैक तिल ली है। तिल की जगह आप कलौंजी का यूज़ भी कर सकते हो। मैंने कटी हुई हरी धनिया ले ली है। तो सारी तैयारियां हो चुकी हैं। घी ले लिया है, क्योंकि जब मैं नान बनाऊंगी तो नान में घी बहुत ही ज़रूरी है। घी की जगह आप ऑयल का यूज़ कर सकते हो। इस नान को बनाने के लिए हमें ऑयल घी किसी भी चीज़ की ज़रूरत ज़रूर से पड़ेगी। तो आज मैं थोड़ा सा अलग तरीके से बना रही हूँ, तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, तभी आपके जो नान है वो बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनेंगे। तो सारी तैयारियां हो चुकी है। नान बनाने के लिए मैं एक लोई ले लेती हूँ। जितनी भी बड़ी नान छोटी नान आपको बनानी हो उसके हिसाब से आप लोई बना लीजिएगा। सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसे हम बेल लेते हैं। जैसे कि हम पूड़ी वगैरह बेलते हैं ना, उतना बड़ा आप इसे बेल लीजिए पहले। तो इस तरीके से पूड़ी के साइज़ का बेलने के बाद, मतलब थोड़ा सा ही बेलना है, उसके बाद हम इसमें सेंटर पे घी लगा देते हैं। थोड़ा सा घी लगाएंगे और इस तरीके से जैसे कि हम स्टफिंग वगैरह कवर करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही हम इसे कवर कर देंगे।
मतलब घी की स्टफिंग करनी है हमें इस लोई में। तो इस तरीके से स्टफिंग करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसे हम बेल लेते हैं। तो जो भी मतलब साइज़ आपको बड़ा, छोटा, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, इसे हम पतला सा बेल लेते हैं। तो आप देख सकते हो परफेक्टली ये हमारी एक नान बेल चुकी है। अब हम इसमें थोड़ा सा लगा देते हैं ब्लैक तिल और कटी हुई हरी धनिया। तो दो बेलन हम और मार देंगे जिससे कि ये जो हरी धनिया और ब्लैक तिल डाली है वो अच्छे से सेट हो जाए रोटी में, जिससे कि देखने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी और खाने में टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो इस तरीके से हमने रोटी तैयार कर ली है मतलब नान को बेल करके तैयार कर लिया है। इधर हमने गैस पे तवा भी गर्म होने के लिए रख दिया था तो हम इस नान को तवे पे ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब हम इसे पकाएँगे। तो बस आप देख सकते हो कुछ सेकंड के लिए मतलब जब आपको लगे ना कि रोटी एक साइड थोड़ी सी पक गई है तो आप इसे मतलब पलट दीजिए और इधर घी लगा देते हैं। घी ऑयल जो भी आप यूज़ कर रहे हो वो आप लगा दीजिएगा इस तरीके से। और अब दूसरी साइड पलट लेते हैं, दूसरी साइड भी हम घी लगा देते हैं। और आप देखोगे कुछ ही सेकंड में कि जो ये नान है ना, बहुत ही अच्छी फूल आई है, बिल्कुल गुब्बारे जैसी फूली है, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बन रही है। तो फ्रेंड्स, कुछ भी नहीं करना है, आपको बस इस तरीके से इसे दबा दबा के सेक लेना है। उलट पलट के घी लगाते हुए हम इसे सेक लेंगे। घी लगाएँगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट हमारी ये नान बन करके एक तैयार हो चुकी है। इसे हम दोनों साइड से अच्छे से पका लेंगे परफेक्टली और अब हम इसी तरीके से सेकंड नान को भी बना लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। मैं आपको भी गर्म है तभी मैं आपको फोल्ड करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल भी टूट नहीं रही है। और सेकंड नान भी हमारी बन करके सेम प्रोसेस से तैयार हो चुकी है। इसी तरीके से मतलब मैं सारे नान बना करके तैयार कर लूँगी। ये जो तरीका है ना बनाने का, बहुत ही ज़्यादा इजी भी है और बहुत ज़्यादा परफेक्ट है। इस तरीके से आप नान बनाएँगे ना तो लगभग तीन से चार घंटे ये बिल्कुल भी मतलब टाइट नहीं होंगे, सॉफ्ट बने रहेंगे। बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट तरीका है नान बनाने का, एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो एक के बाद एक मैं सारे नान बना रही हूँ और बहुत ही अच्छे फूले फूले से नान बन करके तैयार हो रहे हैं। बहुत ही परफेक्ट पक रहे हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा इसे सेकते वक्त। और बस आप देख सकते हो फूले फूले से नान हमारे बन करके बिल्कुल रेडी हैं। मैंने इन्हें मखाने और काजू की सब्ज़ी के साथ सर्व किया है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे तो आप भी एक बार ट्राई करिएगा। सब्ज़ी की रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो सुपर सॉफ्ट गेहूं के आटे से बने नान बन करके बिल्कुल रेडी हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। आप भी एक बार ट्राई करें। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर थोड़ी सी भी पसंद आई होगी तो please like my video and subscribe to my channel. Thank.